अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफा ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा मटन का muradabadi biryani कहें, पुलाव कहें, वो बिरयानी हमें तो पुलाव लगता है लेकिन वो बिरयानी ही कहते हैं वहाँ। तो चलिए ये बनाते हैं, शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पुलाव यानी कि बिरयानी बनाते हैं आज की। चलिए, ये है दो टेबलस्पून सौंफ, एक छोटा चाय का चम्मच ज़ीरा, पाँच छः हरी इलायची, दो टेबलस्पून साबुत धनिया, आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च साबुत वाली, एक बड़ी डांडी दालचीनी की है ये आप देख सकते हैं, एक जावित्री और पाँच छः लौंग, एक बड़ी इलायची। इन्हें साइड पर रखिए। अभी मैंने गोश्त के साथ डालेंगे। एक कुकर लीजिए, उसके अंदर डाल दीजिए आधा किलो गोश्त, अच्छे से धोया हुआ है, चर्बी निकाली हुई है। मैंने मीडियम से थोड़े बड़े पीस रखे हैं। और एक बड़ी साइज़ की प्याज इसे मैंने मोटा मोटा काट के डाला है। एक हरी मिर्च डाल दीजिए फ्लेवर के लिए, दो तेज पत्ते और जो हमने साबुत गरम मसाले साइड पर रखे वो सारे डाल दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन कप पानी और नमक स्वाद अनुसार डाल दें। मैं एक छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ। और इसमें डाल दीजिए एक गड्डी लहसुन की, साबुत ही डालिएगा, मैंने धोकर डाल दिया है। कुकर का ढक्कन लगा दीजिए, फास्ट आंच पर एक सीटी खिला लीजिए। जब एक सीटी आ जाए तो स्लो आंच करके ग्यारह बारह मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। जब ग्यारह बारह मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिएगा बंद। ये है तकरीबन आधा किलो 500 ग्राम चावल बासमती है। आ, मैंने इसे सबसे पहले कप के हिसाब से मापा है। आपको मापना ज़रूरी है, आपके पास जो भी ग्लास हो, कप हो, उससे पहले माप लीजिए, फिर पानी हम उसी के क्वांटिटी के हिसाब से डालेंगे। अब इसे दो तीन पानी से धोकर साफ पानी के अंदर आधे घंटे के लिए भिगाने रख दीजिए। चलिए अब हम गोश्त चेक कर लेते हैं। कम्प्लीटली ठंडा हो जाए कुकर तो आप चेक कर लीजिए गोश्त। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह गोश्त गल चुका है। तो अब ये जो गोश्त के पीसेस हैं आप इसे निकाल निकाल कर साइड पर रखते जाएं एक प्लेट के अंदर। और ये जो आपको पानी दिख रहा है वो है यखनी। ये देखिए लहसुन भी निकाल लीजिएगा, हाँ। और ये जो यखनी आपको पानी जो दिख रहा है वो यखनी है, उसे भी छान लीजिए बहुत अच्छे से और एक बाउल में निकाल लीजिए। तो ये देखिए ये मैंने सारा निकाल लिया है और लहसुन भी दिख सकता है आपको। और ये रहा यखनी और वो रहा गोश्त। अब हम बघार लेते हैं। आप चाहें तो कुकर के अंदर ही पुलाव को बघार सकते हैं, बट मैं हमेशा ये वाली पतीली में बघारती हूँ तो मैंने इसी को ही लिया है। अब इसमें तेल डाल दीजिए स्वाद अनुसार। ये गरम मसाले हैं, छः सात लौंग, तीन काली मिर्च, एक छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा, चार पांच हरी इलायची, एक डंडी दालचीनी की, एक बादियान और एक बड़ी इलायची। ये सारे गरम मसालों को ये तेल के अंदर डाल दीजिए और इसे फास्ट आंच पर तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए, यहाँ मैंने दो मीडियम साइज की प्याज साइड पर काट के रखी है, ये डाल देती हूँ। आप एक भी डाल सकते हैं, एक छोटे प्याज हो वो भी डाल सकते हैं, बट मैंने दो मीडियम साइज की प्याज डाली है और इसे बार बार चलाते हुए लाइट गोल्डन ब्राउन कर लीजिए।
लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हमारा जो मटन है वो सारा डाल दीजिए इसके अंदर। और इसके अंदर वो जो मटन का जो कस अगर प्लेट में रखा है और थोड़ा बहुत भी, वो भी सारा डाल दीजिए, कुछ भी चीज़ वेस्ट मत कीजिए। अब इसके साथ साथ डाल दीजिए डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। चूल्हे को मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए। अदरक लहसुन के पेस्ट को मटन के साथ भून लीजिए, तब तक भूनिए जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती तब तक। मैंने ना ये बिरयानी अभी रिसेंटली मुरादाबाद में खाई है, लेकिन उन लोग बहुत ज़्यादा स्पाइस डालते हैं और हरी मिर्चियाँ साबुत भी बहुत दिखती हैं उसमें और ऐसी मोटी मोटी कटी हुई भी बहुत दिखती हैं। तो मैं उतनी नहीं डाल रही हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने तीन साबुत डाली है हरी मिर्चियाँ और दो मिर्चियों को ऐसा मैंने मोटा मोटा काट कर डाला है। इसे भी मिक्स कर लीजिए। अब इसमें डाल दीजिए वन थर्ड कप दही। इसे डालकर बार बार चलाते हुए दही को भून लीजिए। दो तीन मिनट तक मीडियम आंच पर आप दही को भून लीजिए। जब दो तीन मिनट हो जाए, इसमें डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच सौंफ। ये मैंने पीस कर साइड पर रखा है, ये डाल देती हूँ। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और खुशबू बहुत अच्छी आएगी। अच्छा, वो साइड पर हमने एक लहसुन निकाल कर रखा था, उसको हाथों की मदद से स्क्वीज करके निचोड़ कर डाल दीजिए उसका सारा कस, और बाकी का जो छिलटा बची वो फेंक दीजिए। इसे भी डालकर मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से। जब अच्छा मिक्स हो जाए तो अब हम पानी डाल देते हैं। जो स्टॉक पहले बचा है यानी कि यखनी बची है वो डाल देते हैं। तो मेरे पास यखनी है तीन कप और मुझे चाहिए चार कप पानी। तो ये तीन कप मैंने डाल दिया और एक कप मैंने फ्रेश पानी डाला है, क्योंकि मेरे तीन कप चावल है तो हमें चार कप पानी चाहिए। चलिए मैंने डाल दिया है। अब इसमें नमक अपने स्वाद अनुसार डालिएगा चावलों के भाग का, और इसमें एक उबाल आ जाने दीजिए। आप चाहें तो ढक सकते हैं। जब अच्छा उबाल आ जाता है तो हमारे जो चावल है उसे नितार कर अच्छे से डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और अच्छा इसमें पकने दीजिए। एक या दो बार ही चलाइएगा, फास्ट आंच पर पकाएं, तब तक पकाएं जब तक है ना ऑलमोस्ट पानी ड्राई आउट नहीं हो जाता। चलिए अच्छा ड्राई आउट हो गया ऑलमोस्ट, तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच। ये दो टेबलस्पून दही है, इसके अंदर मैंने केसरी कलर डाला है। मिक्स कर कर मैं इसके ऊपर चारों ओर लगा देती हूँ इस तरीके से। ऐसा करने से पुलाव के अंदर है ना फैलता नहीं है कलर। चलिए अब इसे स्लो आंच करके ढक कर उसके ऊपर कुछ वजन रख दीजिए। तकरीबन पंद्रह मिनट तक दम पर रहने दीजिए स्लो आंच पर। अच्छा, अगर आपकी पतीली मोटी है तो आप ऐसा कीजिए, लेकिन मेरी मोटी नहीं है, पतली है। तो मैंने क्या किया, तवा साइड पर गरम पे रखा था, उसे अच्छा गरम हो गया तो इसके नीचे रख दिया। अब इसे ढक कर मैं पंद्रह मिनट तक दम पर पकने देती हूँ। चलिए पंद्रह मिनट हो गया है, मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद। एक बार खोल लीजिए, ये देखिए क्या बढ़िया से पक गई है हमारी बिरयानी, पुलाव जिसे कहते हैं, बिरयानी भी कहिए। तो अब मैं इसे ढक कर एज इट इज रखती हूँ, लेकिन नीचे से तवा हटा लेती हूँ और फिर पंद्रह बीस मिनट के बाद इसको खोल लूंगी।
चलिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और मैं अब इसे पहले तो इस तरीके से एक बार ऊपर नीचे कर लीजिए, चावलों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और ये बन गए हमारे गर्मा गर्म मज़ेदार से मुरादाबादी मटन पुलाव। बिरयानी भी इसे ही कहते हैं लोग और पुलाव भी इसी के कहते हैं, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त होता है। मैंने बहुत बार मुरादाबाद में खाया है, बहुत ही डिलीशियस होता है और फ्लेवरफुल बहुत होता है। तो चलिए अब मैं इसे निकाल लेती हूँ प्लेट के अंदर। अच्छा, ये जो पंद्रह मिनट हम ऐसे ही रखते हैं ना, वो इसके लिए रखते हैं रेस्टिंग स्टेज पे, सो that ये जो हमारे चावल है ना, उसी समय निकालोगे ना तो टूट फूट जाएंगे। पंद्रह मिनट के बाद निकालते हैं तो टूटते नहीं हैं। मैं इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ, बढ़िया सी डिलीशियस है वो। आपको उसका लिंक चाहिए डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, वहाँ मिल जाएगा। अच्छा, इस पुलाव कहिए बिरयानी की खास बात यह है कि वहाँ जब हम खाते हैं प्रॉपरली मुरादाबाद में, आप बहुत ज़्यादा स्पाइसी होती है, तो आप मिर्ची जो डालते हैं वो अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। तो चलिए मैं गर्मा गर्म इसे सर्व करती हूँ। इसी तरीके से मैंने खूब सारे पुलाव्स और बिरयानीज की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए लिंक सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर है, इनफैक्ट प्लेलिस्ट ही है, आप चेक कर लीजिएगा, या फिर आप मेरे चैनल पर चले जाएंगे ना तो आपको ये सारे पुलाव्स और बिरयानीज मिल जाएगी। और बहुत सारी मटन की रेसिपीज़ भी है मेरे चैनल पर, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।